हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Sky Way Learning Hub पे। तो स्टूडेंट्स, आज फिर से हम एक बार उपस्थित हैं यहाँ पर लेक्चर नंबर टू के साथ। और लेक्चर नंबर वन जो हमने Integration चैप्टर पे लिया था, जिसमें हमने आपको बताया था डिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होते हैं, और बाद में हमने आपको डिफ्रेंशिएशन भी बताया था और Integration का भी इंट्रो कराया था। तो Integration क्या होता है, बेसिकली हमारी जो डिफ्रेंशिएशन प्रोसेस होती है उसी का रिवर्स प्रोसेस क्या कहलाता है, इनवर्स प्रोसेस क्या कहलाता है, Integration. उसको हम एंटी डेरिवेटिव भी बोलते हैं। तो आज के लेक्चर नंबर टू में हम क्या पढ़ने वाले हैं, Integration में कुछ स्टैंडर्ड फार्मूले पढ़ेंगे, इंटीग्रल्स के कुछ स्टैंडर्ड फार्मूले पढ़ेंगे जो कि हमारे आने वाले क्वेश्चंस में यूज होंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले हर लेक्चर की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे, और अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज स्टार्ट करेंगे हम Integration चैप्टर अपना। तो सबसे पहला जो टॉपिक हमारा है वो आता है कांस्टेंट ऑफ Integration. तो कांस्टेंट ऑफ Integration आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करेंगे उन सब में कांस्टेंट ऑफ Integration का यूज होने वाला है। तो कांस्टेंट ऑफ Integration पहले तो हम जान लेंगे क्या होता है। सपोज that अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करता हूँ साइन एक्स को, मैंने कोई फंक्शन यहाँ पे साइन एक्स लिया, ठीक है, इसको मैं क्या बोलूँ, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो इसको चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे d over D x लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे लिख देंगे साइन एक्स। तो साइन एक्स को जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलता है, कॉस एक्स। क्या मिलता है, कॉस एक्स, ये हमें पता है, ठीक है। उसी तरीके से फिर से हम साइन एक्स और साथ में कोई भी कांस्टेंट मान लीजिए टू लिखे दे रहे हैं, ठीक है, साइन एक्स प्लस टू, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, डी ओवर डी एक्स लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे लिखेंगे साइन एक्स प्लस टू। तो इसको भी जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, कांस्टेंट है ये, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है, तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स, तो यहाँ पे फिर से हमें कॉस एक्स ही मिलेगा। उसी तरीके से फिर से हम साइन एक्स लिखें, साइन एक्स प्लस फाइव लिख दीजिए इस बार, ठीक है, फाइव के लिख दीजिए, के भी कोई कांस्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। फिर से आप इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए तो हमें क्या मिलेगा, कॉस एक्स ही मिलेगा, ठीक है। तो हमेशा देखिए हमने साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट किया तब भी हमें क्या मिला, कॉस एक्स मिला। हमने साइन एक्स प्लस टू को डिफ्रेंशिएट किया तब भी हमें क्या मिला, कॉस एक्स भी मिला। और साइन एक्स प्लस फाइव के, फाइव के यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है, इसको डिफ्रेंशिएट किया फिर से हमको क्या मिल गया, कॉस एक्स ही मिल गया। कहने का मतलब ये है कि हम साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं बार बार, ठीक है, बट हमें हमेशा क्या मिल जा रहा है, कॉस एक्स ही मिल रहा है। और साइन एक्स में अगर हम किसी भी कांस्टेंट को ऐड कर दें तब भी हमारा जो डिफ्रेंशिएशन की वैल्यू है वो यहाँ पे इफेक्ट नहीं हो रही है। Means sine x cos x हो गया, फिर से एक को कांस्टेंट टू हमने ऐड कर दिया साइन एक्स प्लस टू, फिर से हमें डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स ही मिल रहा है, साइन एक्स प्लस फाइव के तो भी हमें कॉस एक्स मिल रहा है। कहने का मतलब ये है यहाँ पे कांस्टेंट two three four five infinity तक कोई भी कांस्टेंट हो सकता है। तो कोई भी कांस्टेंट अगर हम साइन एक्स में ऐड कर रहे हैं तो हमें कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो होता है, ये पता है, और फाइनली हमको वैल्यू क्या मिल जा रही है, कॉस एक्स वैल्यू यहाँ पे हमको मिल जा रही है। तो यहाँ पे एक रिजल्ट निकल के आता है। अगर मैं बात करूँ Integration की, तो अब Integration करेंगे हम कॉस एक्स का, किसका करेंगे, कॉस एक्स, और साथ में क्या लिखते हैं हम, डी एक्स, किसके रिस्पेक्ट में, डी एक्स के रिस्पेक्ट में, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन किसका, एक्स का फंक्शन है, इसलिए कॉस एक्स डी एक्स लिखेंगे। तो कॉस एक्स डी एक्स का अगर हम Integration कर देंगे तो हमें पता होना चाहिए कि कॉस एक्स जिसका भी डिफ्रेंशिएशन होगा वही हमारा आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि ये रिवर्स प्रोसेस होती है। तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स, तो कॉस एक्स का Integration क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ साइन एक्स, ठीक है, साइन एक्स लिख दिया। बट यहाँ पे देखिए फर्स्ट केस में तो चलिए हमको मिल जा रहा है, साइन एक्स को हमने डिफ्रेंशिएट करके कॉस एक्स मिल गया, तो इसी का हमने अगर Integration कर दिया है तो हमें क्या मिल गया, साइन एक्स मिल गया। बट इस केस में देखिए ये भी तो कॉस एक्स है, इसका अगर Integration करेंगे तो हमें साइन एक्स प्लस टू मिलना चाहिए, बट यहाँ पे भी अगर हम करेंगे कॉस एक्स तो साइन एक्स प्लस फाइव के मिलना चाहिए। तो यहाँ पे कांस्टेंट हम कौन सा लेंगे, टू लेंगे या फाइव के लेंगे, हमें पता ही नहीं कौन सा कांस्टेंट लेंगे, ठीक है। तो कांस्टेंट हम कोई भी यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे साथ में हम एक कांस्टेंट भी ऐड करेंगे जिसको हम बोल देते हैं सी, ठीक है। अब ये सी कांस्टेंट टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फाइव के भी हो सकता है, और जितने भी कांस्टेंट क्वांटिटी ऐड कर दीजिए उन सारी सारे के सारे कांस्टेंट को क्या एक सिंबल से डिनोट करेगा, सी सिंबल, ठीक है। तो हम अगर किसी भी फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं तो साथ में एक कांस्टेंट हमेशा यूज करते हैं, उस कांस्टेंट को हम सी से डिनोट करते हैं और इसी सी को हम क्या बोलते हैं, Integration कांस्टेंट। इसको क्या बोलते हैं, Integration कांस्टेंट। तो इस कांस्टेंट को हम बोलते हैं Integration कांस्टेंट। तो ये हमारी डेफिनेशन होती है Integration कांस्टेंट की। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस कांस्टेंट को हम क्यों यूज करते हैं। एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा करवाए दे रहा हूँ। कॉस एक्स का इंटीग्रेट किया हमने तो साइन एक्स मिल गया। इस केस में अगर फिर से कॉस एक्स को इंटीग्रेट करें क्या साइन एक्स ही आएगा? नहीं, क्योंकि यहाँ पे टू भी ऐड कर रहे हैं तो ये हमें टू भी मिलना चाहिए। तो यहाँ पे फाइव के हमने ऐड किया तो कॉस एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो फाइव के भी मिलना चाहिए। It means to five के क्या है, कॉन्स्टेंट्स ही हैं, तो कांस्टेंट हम कोई भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे। तो उन सारे कांस्टेंट को एक सिंगल कांस्टेंट से हमने यहाँ पे डिनोट कर दिया जिसको हम सी बोलते हैं, और इसी सी को हम बोलते हैं Integration कांस्टेंट, या फिर कह लीजिए कांस्टेंट ऑफ Integration. तो ये कांस्टेंट ऑफ Integration होता है। तो आप याद रख लीजिए जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उन सब में सी का यूज करेंगे, इंटीग्रेट करके प्लस सी जरूर हम लिख देंगे, ठीक है। ये कांस्टेंट ऑफ Integration की बात हो गई।
उसके बाद कुछ यहाँ पे स्टैंडर्ड फार्मूले हैं। पहले तो ट्रिग्नोमेट्रिक जो फंक्शंस हैं उनका डिफ्रेंशिएशन हमको पता ही होता है क्या है। तो जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे जो उसका आंसर आएगा उसको हम अगर फिर से इंटीग्रेट कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, वही हमारा डिफ्रेंशिएशन जिस फंक्शन का कर रहे थे वही मिल जाता है। सपोज that हमने साइन एक्स को यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया, ठीक है, तो हमें क्या मिल गया, कॉस एक्स मिल गया। अगर हम कॉस एक्स को इंटीग्रेट कर दें तो हमें फिर से क्या मिल जाएगा, साइन एक्स ही मिल जाएगा। सिंपली Integration का मतलब होता है कि अगर किसी भी फंक्शन का हम Integration कर रहे हैं तो उसका आंसर क्या होगा, उसका आंसर होगा जो उस फंक्शन को डिफ्रेंसिएशन में हमें मिल रहा होगा। मीन्स साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स है तो कॉस एक्स का Integration क्या हो जाएगा, साइन एक्स। तो देखिए यहाँ पे कॉस एक्स का Integration क्या हो जाएगा, साइन एक्स। और साथ में हमने बोला था कांस्टेंट ऑफ Integration का यूज करना मत भूलिएगा, तो साइन एक्स प्लस सी हो जाएगा। इसी तरीके से कॉस एक्स को इंटीग्रेट करेंगे, वो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमको माइनस साइन एक्स मिलता है। और अगर माइनस साइन एक्स का हम Integration कर देंगे या साइन एक्स का केवल इंटीग्रेट कीजिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस कॉस एक्स हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस इधर शिफ्ट हो जाएगा तो ये माइनस कॉस एक्स हो जाएगा और plus constant of integration c आ जाएगा। इसी तरीके से टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, तो सेक स्क्वायर एक्स का Integration क्या हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा और plus constant of integration c. उसी तरीके से नंबर फोर पे देखिए कॉट एक्स है, तो कॉट एक्स का डिफ्रेंशिएशन हमें पता है माइनस कॉसिक स्क्वायर एक्स होता है। तो इसी तरीके से अगर कॉसिक स्क्वायर एक्स का हम डिफ्रेंस इंटीग्रेट कर देंगे, Integration कर देंगे dx के रिस्पेक्ट में, तो ये हमें क्या मिल जाएगा, minus cot x plus c मिल जाएगा। कांस्टेंट ऑफ Integration हर इंटीग्रल में यूज करना है, ठीक है। तो सेक एक्स का डिफ्रेंशिएशन हमें पता है sec x into tan x होता है। उसी तरीके से अगर हम sec x into tan x का Integration कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, फाइनली फिर से हमें सेक एक्स ही मिल जाएगा, सेक एक्स प्लस सी मिल जाता है। उसी तरीके से अगर कॉसिक एक्स को हम डिफ्रेंशिएट करें तो हमें क्या मिलता है, minus cosec x into cot x. तो अगर हम cosec x into cot x को इंटीग्रेट कर दें तो ये माइनस साइन तो इधर आ जाएगा, तो इसका क्या आंसर मिल जाएगा, कॉसिक एक्स माइनस का, ठीक है, और साथ में कांस्टेंट ऑफ Integration. तो ये कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक यहाँ पे फंक्शंस थे जिनका डिफ्रेंशिएशन हमने किया, और जो डिफ्रेंशिएशन में हमें आंसर मिल रहा है उसी को अगर हम इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें फाइनली ओरिजिनल वाला जो यूज किया था फंक्शन वही हमें आंसर में मिल जाता है इंटीग्रेट करने पे, ठीक है। तो ये कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का इंटीग्रल था। उसके बाद हम कुछ और फार्मूले पढ़ेंगे जो आप डिफ्रेंशिएशन में पढ़ के आए हैं। ये सारे फार्मूले मैं इसलिए बताया दे रहा हूँ एक साथ क्योंकि आप डिफ्रेंशिएशन में इनका यूज करके आ चुके हैं, इसलिए इनको बार बार बताना मुझे ज़रूरी नहीं लगता है, इन सबको एक ही बार में बता देंगे, ठीक है। तो जैसे कि हमने एक फार्मूला वहाँ पे पढ़ा था कि अगर x की power n plus one upon n plus one का डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो हमें क्या मिलता है, x की पावर n मिलता है। तो इसी तरीके से अगर x की पावर n का Integration कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, फिर से वही मिल जाएगा, x की power n plus one upon n plus one और प्लस में कांस्टेंट ऑफ Integration. इसी तरीके से अगर x लिखा है ठीक है, x plus सी, तो यहाँ पे अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ठीक है। तो वन इंटू यहाँ पे क्या लिखा, वन इंटू डी एक्स है, डी एक्स से पहले वन मल्टीप्लाई में आ रहा है, तो वन इंटू डी एक्स को अगर इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें फिर से क्या मिल जाएगा, एक्स प्लस सी मिल जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से साइन इनवर्स एक्स का हमें डिफ्रेंशिएशन पता है क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, one upon under root one minus x square. तो इसी को अगर हम इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें फिर से क्या मिल जाएगा, साइन इनवर्स एक्स मिल जाएगा, sine inverse x plus c. उसी तरीके से कॉस इनवर्स एक्स का भी हमें पता है डिफ्रेंशिएशन, तो जो डिफ्रेंशिएशन हमारा आता है one upon under root one minus x square minus के साथ, ठीक है, माइनस साइन के साथ, इसी को इंटीग्रेट करके हमें कॉस इनवर्स एक्स मिल जाता है। इसी तरीके से one upon one plus x square किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, टेन इनवर्स एक्स का होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, tan inverse x plus c. और सिक्स नंबर पे आता है आपका minus one upon one plus x square, तो ये किसका होता है डिफ्रेंशिएशन, ये कॉट इनवर्स एक्स का होता है, cot inverse x plus c हो जाएगा। फिर इसके बाद one upon under root one upon x into under root x square minus one, ये किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, ये सेक इनवर्स एक्स का होता है, और साथ में एक कांस्टेंट ऑफ Integration सी आ जाएगा। उसी तरीके से e की पावर x का हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो e की पावर x ही मिलता है। तो आप चाहें e की पावर x ऐसा फंक्शन है, आपको आप चाहे उसको डिफ्रेंशिएट कीजिए या फिर इंटीग्रेट कीजिए, उसका आंसर हमेशा कैसा मिलेगा, e की पावर x ही मिलेगा, ठीक है। तो ये इकलौता फंक्शन है जो डिफ्रेंशिएट और इंटीग्रेट करने पे इसकी वैल्यू चेंज नहीं होती, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। और साथ में कांस्टेंट ऑफ Integration भी आ जाएगा। इसी तरीके से वन अपॉन एक्स, ये किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, लॉग एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलता है, वन अपॉन एक्स, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, लॉग एक्स प्लस सी हो जाएगा। फिर उसके बाद हमने पढ़ा था ए की पावर x, तो ए की पावर x किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, तो ए की power x upon log a को अगर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, ए की पावर x, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, ए, ए की power x upon log a plus c हो जाएगा। इसी तरीके से कांस्टेंट है, कांस्टेंट Integration के बाहर आ जाता है, ठीक है, तो कांस्टेंट बाहर निकल के आएगा यहाँ पे। सपोज that हमने लिखा यहाँ पे integration of k d x, तो कांस्टेंट तो हमेशा बाहर आ जाएगा, ये बाहर लिख दिया हमने, और ये क्या आ गया, डी एक्स आ गया। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे डी एक्स का Integration क्या होता है, एक्स होता है, तो ये के एक्स हो जाएगा, के एक्स, और एक यहाँ पे constant of integration c add हो जाएगा, तो ये किसका Integration होता है, कांस्टेंट के डी एक्स का, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टैंडर्ड इंटीग्रल्स थे जिनको जानना आपके लिए अति आवश्यक है, ठीक है। तो इन सारे Integration फार्मूले को आप एक ए फोर सीट पेपर लीजिए, उन पे लिख लीजिए सम स्टैंडर्ड फार्मूले, ठीक है। तो सम स्टैंडर्ड फार्मूले में आप एक तरफ डिफ्रेंशिएशन का टेबल बनाइएगा, सपोज that ऐसे बना लीजिए, एक तरफ आप डिफ्रेंशिएशन लिखिए फंक्शंस का, ठीक है, और एक तरफ आप Integration का कॉलम बना लीजिए।
और उसके बाद एक टेबल तैयार कर लीजिए, वो टेबल आप कहीं पे भी पेस्ट कर लीजिए जिसके जिससे कि आपको डेली उन फार्मूले को रिवाइज करने का मौका मिल जाए, ठीक है। तो आप एक टेबल बना लीजिए, पेस्ट कर लीजिए और डेली उनको रिवाइज कीजिए। इस तरीके से आपको सारे के सारे Integration formulae याद हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तो डिफ्रेंशिएशन में जो पढ़ के आए थे उन्हीं का Integration बताया, इसमें कुछ नया नहीं है। बस आपको नया क्या था कि एक कांस्टेंट ऑफ Integration यहाँ पे ऐड हो जा रहा है उसके आंसर के साथ, Integration के आंसर के साथ, ठीक है। तो ये तो कुछ स्टैंडर्ड फार्मूले हो गए। उसके बाद यहाँ पे एक नोट पॉइंट है। नोट पॉइंट क्या है, अगर दो फंक्शन आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है, और उनको इंटीग्रेट हम कर रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या हो जाता है, ये हमारा अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है Integration. सपोज that हमारे पास यहाँ पे एक ऐसे फंक्शन लिया है, टू एक्स लिया है और एक हमने फाइव एक्स स्क्वायर लिया है, ठीक है। ये हमने यहाँ पे दो फंक्शंस लिए एडिशन के रूप में, और किसके रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, एक्स के, तो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो इस, इसको इंटीग्रेट कैसे करना होगा, तो इस फार्मूले का हम यहाँ पे यूज करेंगे, इस प्रॉपर्टी को यहाँ पे यूज करेंगे कि दो फंक्शन अगर प्लस माइनस ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं तो उनको अलग अलग हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं Integration सिंबल को डिस्ट्रीब्यूट करके। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, integration two x d x हो जाएगा, ठीक है, फिर प्लस हो जाएगा Integration फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये डी एक्स हो जाएगा। इसी तरीके से टू कांस्टेंट है तो टू बाहर आ जाएगा और x dx, तो x है तो x का Integration क्या होता है, हमने बताया था x की पावर वन है तो इंटीग्रेट करेंगे तो x की पावर वन प्लस वन हो जाएगा और अपॉन में भी वन प्लस वन हो जाएगा। फिर इसी तरीके से प्लस करेंगे, integration of five x square क्या हो जाएगा, फाइव कांस्टेंट है और यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर क्या क्या हो जाता है, Integration एक्स की पावर एन प्लस वन तो टू प्लस वन हो जाएगा और अपॉन में क्या आ जाएगा, टू प्लस वन, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, टू की power x square upon two, तो ये बचेगा केवल और केवल एक्स स्क्वायर, और इधर जब आप सॉल्व करेंगे तो ये फाइव इंटू एक्स की पावर क्यूब अपॉन थ्री, तो फाइव बाई थ्री एक्स की पावर क्यूब, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से दो फंक्शन अगर आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं तो Integration डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा एडिशन और सब्ट्रैक्शन के साथ में, ठीक है। तो ये तो आपकी एक यहाँ पे प्रॉपर्टी थी मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए। अभी हम मल्टीप्लिकेशन की बात नहीं कर रहे हैं, वो आपका आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, बट ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए यहाँ पे प्रॉपर्टी आपकी यूज होती है। चलिए कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, उसके बाद बढ़ेंगे नए टॉपिक की ओर। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, find the integrals of the following functions. तो यहाँ पे हमें कुछ फंक्शंस दिए हैं, हमें इनका क्या चाहिए, Integration चाहिए। तो देखिए यहाँ पे देखिए दो फंक्शंस दिए हैं, एक तो थ्री एक्स स्क्वायर है और साथ में फोर एक्स क्यूब है। अब ये ऐड हो रहे हैं आपस में, तो हमें पता था Integration प्रॉपर्टी यूज करके हम अलग अलग इन, इनको आपस में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो एक तरफ हम लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर डी एक्स, ठीक है, प्लस कर देंगे, फिर से इंटीग्रेट कर देंगे फोर एक्स क्यूब ये डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। जब हम three x square d x को यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे तो ये थ्री और ये क्या हो जाएगा, एक्स की पावर टू प्लस वन, ठीक है। आइए हम लिख ही दे रहे हैं यहाँ पे, तो थ्री तो कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट बाहर आ जाएगा और एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स की पावर टू प्लस वन हो जाएगा और अपॉन में भी क्या हो जाएगा, टू प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से फोर कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा और एक्स की पावर क्या है, थ्री है, तो ये थ्री प्लस वन हो जाएगा और अपॉन में क्या हो जाएगा, थ्री प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। ये फार्मूला Integration का होता है, हमें पता है। फिर हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये थ्री थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ये क्या बचेगा, एक्स क्यूब बचेगा, प्लस ये यहाँ पे क्या बचेगा, फोर फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स की पावर फोर बचेगा और साथ में एक constant of integration c add कर देंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे हमने आपको सॉल्व करके बता दिया कि कैसे सॉल्व करते हैं। उसके बाद बढ़ेंगे अपने next question, question number two. तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है, x cube minus one upon x square. तो इसको भी पहले हम स्प्लिट कर लेंगे। देखिए कैसे स्प्लिट करेंगे। जब हम x cube upon x square को खोलेंगे, सब्ट्रैक्शन सिंबल है ऊपर यहाँ पे, तो x cube upon x square, तो केवल x बचेगा और माइनस साइन लगा देंगे, minus one upon x square, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका खुल के आ गया फंक्शन, ठीक है। अब इस फंक्शन को हमने ओपन कर लिया। अब हम प्रॉपर्टी यूज करके यहाँ पे इसको इंटीग्रेट इंटीग्रेट कर लेंगे अलग अलग पार्ट्स में। तो x का Integration करेंगे तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा, ठीक है। माइनस साइन है तो माइनस साइन आ जाएगा। फिर यहाँ पे Integration यूज करेंगे, वन अपॉन एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, x की power minus two d x, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। फिर हम क्या करेंगे, x की पावर माइनस टू है तो x की x की पावर n वाला यहाँ पे हम Integration का फार्मूला यूज करके इसको लिख लेंगे। तो x की पावर n है माइनस टू, फिर प्लस वन कर देते हैं और अपॉन में माइनस टू प्लस वन कर देते हैं। जब इनको आप सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा और यहाँ पे x की पावर माइनस वन ऊपर बचेगा, वो नीचे आ जाएगा तो वन अपॉन एक्स हो जाएगा और ये minus one minus minus plus हो जाएगा तो प्लस वन अपॉन एक्स और साथ में एक कांस्टेंट ऑफ Integration सी, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया x cube minus one upon x square का, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर सेकंड था। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कह रहा है, cosec x into cosec x plus cot x. तो इसको भी पहले तो ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद हम इसको सॉल्व करेंगे। तो कॉसिक एक्स की मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या हो जाएगा, कॉसिक स्क्वायर एक्स, ठीक है, cosec square x d x हो जाएगा, फिर प्लस का साइन लगा है, plus integration cosec x into cot x क्या हो जाएगा, cosec x into cot x और साथ में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको केवल सॉल्व करना है। तो हमें पता कॉसिक स्क्वायर एक्स किसका Integration होता है, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कॉसिक स्क्वायर एक्स जिसका भी डिफ्रेंशिएशन होगा भाई इसका आंसर हो जाएगा। तो किसका डिफ्रेंशिएशन कॉसिक स्क्वायर एक्स होता है, तो हमें पता है कॉट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस कॉसिक स्क्वायर एक्स। तो ये कॉसिक स्क्वायर एक्स है तो माइनस साइन उधर चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का कॉट एक्स, ठीक है, माइनस का कॉट एक्स। इसी तरीके से cosec x into cot x किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, तो cosec x into cot x का यहाँ पे कहाँ पे गया, ये cosec x into cot x का Integration क्या होता है, माइनस कॉसिक एक्स। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस कॉसिक एक्स। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, माइनस का कॉसिक एक्स और साथ में एक कांस्टेंट ऑफ Integration सी, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कंप्लीट आंसर हो जाता है cosec x into cosec x plus cot x का Integration का, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने तीन क्वेश्चंस लिए और आपको कुछ फार्मूले बताए। तो आपका काम अब ये है कि आप सारे फार्मूलेज को एक नोटबुक पे या किसी पेज पे लिख करके याद कर लीजिए और साथ में इन क्वेश्चंस को भी ट्राई कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स मिलेंगे अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में और उसमें हम पढ़ने वाले हैं कुछ और फार्मूले, ठीक है। तो कुछ और वहाँ पे नए फार्मूले पढ़ेंगे और उनका डेरिवेशन भी करेंगे। वो स्टैंडर्ड फार्मूले अभी तक आपको हमने नहीं बताए हैं, बट अपने आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टैंडर्ड फार्मूलों का डेरिवेशन करेंगे और साथ में आपको बताएंगे कि इन स्टैंडर्ड फार्मूलों का इंटीग्रल क्या होता है, ठीक है। तो तब तक के लिए आज के लेक्चर में इतना ही था, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thanks for watching, have a good day.